नमस्कार हिंदुस्तान, मैं आपके साथ आज है poonam sharma और आप सुन रहे हैं हमारा खूबसूरत प्रोग्राम जो आप खूब सुनना चाहते हैं, तेरा साथ है तो। जी हाँ, तेरा साथ है तो कितना खूबसूरत शब्द, कितना प्यारा शब्द है ना, तेरा साथ है तो। बिल्कुल, आज जो मैं कहानी आपको सुनाने जा रही हूँ ये किसी और की लाइफ से इंस्पायर नहीं है, किसी और की जिंदगी का हिस्सा नहीं है। मैं किस्सा सुनाने जा रही हूँ अपनी खुद की जिंदगी का। आज आपसे साझा करने जा रही हूँ ये खूबसूरत मुलाकात। घर में तो सबको पता है, लेकिन कुछ मेरे ऐसे दोस्त हैं जिन्हें शायद नहीं पता होगा। वैसे सब मेरे दोस्तों को, सबको, मेरी फैमिली को, सबको पता है इस मेरे इस प्यार के बारे में। तो वही मैं एक किस्सा, एक प्यारा सा, एक मेरी जिंदगी का एक खूबसूरत हिस्सा जो एक जरूरी हिस्सा है, उसे मैं आज आपके सामने आपके साथ साझा करने जा रही हूँ। तो एक बार फिर से मैं हूँ आरजे poonam sharma और सुना रही हूँ अपनी जिंदगी का सबसे खूबसूरत साथ, सबसे मजबूत साथ। जी हाँ, शायद मैं नाइन्थ और टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ती थी। जान पहचान तो हमारी पहले से थी, लेकिन जो एक सामना होता है ना, जो एक स्वाद होता है, वो शायद मैंने नाइन्थ और टेंथ स्टैंडर्ड में अपने इस प्यार की मिश्री का चखा था। जब एज तो ज़्यादा नहीं थी, लेकिन हाँ कुछ ज़्यादा समझ भी नहीं थी क्या सही है क्या गलत है, आगे क्या अंजाम होगा, आगे क्या रिजल्ट निकलेगा, क्या मेरे बारे में सोचा जाएगा नहीं सोचा जाएगा, सबको एक तरफ रखते हुए और हम दो दोस्तों का पक्का साथ बन गया। <clears throat> कोई बात नहीं, जब साथ नया नया था तो शायद किसी ने आ, कुछ कहा भी नहीं, ज़्यादा ऑब्जेक्शन भी नहीं किया। पेरेंट्स, मेरे मम्मी डैडी भी कुछ ज़्यादा नहीं बोलते थे। लेकिन जब ये साथ, जब इसका <laughs> जब इस प्यार का नशा ज़्यादा ज़्यादा हो गया ना, तो मेरे डैडी ने मुझे समझाया एक दिन कि देखो ये सब ठीक नहीं है और अभी से, अभी तुम्हारी एज ही क्या है जो तुमने ये डिसीज़न लिया है या इस तरह से तुम कर रही हो, आगे जाकर शायद कहीं ना कहीं तुम्हें नुकसान पहुंचा सकता है। लेकिन एक साथ, किसी का एक साथ ऐसा मिल जाए, किसी का प्यार ऐसा मिल जाए तो कुछ समझ में नहीं आता ना। पेरेंट्स की बात भी, वो एज ही ऐसी होती है, पेरेंट्स की बात जरा जल्दी समझ नहीं आती। हालांकि मेरे बच्चे भी ऐसे, मुझे अब उन पर गुस्सा आती है कि जब वो मेरी बात नहीं सुनते ना, गुस्सा आती है। लेकिन हम लोग भूल चुके हैं कि हमने भी अपने पेरेंट्स को ऐसे ही परेशान किया है। एनीवे, बात को आगे बढ़ाते हैं। तो डैडी मम्मी ने बहुत समझाया कि नहीं ऐसा नहीं करो, अभी ठीक नहीं है, ये है तुम्हारी अभी एज ही क्या है, अपने पर ध्यान दो, तुम्हारी पढ़ने की उम्र है, ये है वो है। बट नहीं, मुझे उसका अपने उस दोस्त का साथ इतना अच्छा लगता था ना कि मुझे सब, सब मेरे लिए सब एक तरफ था, पूरी दुनिया एक तरफ, कि अब चाहे सर फूटे या माथा, मैंने भी मतलब कफन बांध के ऐलान कर दिया था कि अब चाहे सर फूटे या माथा, यार मैंने तो हाँ कर दी। और हमारी दोस्ती, हमारा प्यार आगे दिन पर दिन ऐसे ही बढ़ता चला गया। रात को ग्यारह बज रहे हों, मेरा अगले दिन एग्ज़ाम हो, मैं लेट नाइट पढ़ रही हूँ, मुझे उसका साथ बहुत प्यारा लगता था हमेशा, मतलब अपने हाथ में उसका हाथ बहुत अच्छा लगता था। और चाहे मैं प-, रात को देर लेट नाइट पढ़ रही हूँ, मुझे किसी की चिंता नहीं थी कि कोई मुझे क्या कहेगा, डांट पिटेगी, डैडी फिर बड़बड़ बड़बड़ करेंगे, मम्मी फिर कुछ बोलेंगी, नो नो मैटर। जब मुझे उसका साथ चाहिए था तो मैं हमेशा अपनी पढ़ाई में भी ध्यान देती थी और हमेशा उसके साथ, अ, अपना उसका साथ अपने साथ हमेशा महसूस करना चाहती थी, उसको अपने साथ ही रखना चाहती थी। एनीवे कोई बात नहीं, धीरे धीरे हमारी, मेरी एजुकेशन आगे बढ़ती चली गई और मैं कॉलेज में आ गई। हमारा प्यार और ज़्यादा बढ़ गया, डे बाय डे हमारा प्यार और ज़्यादा, मतलब एक तरह से कहूँ कि मुझे उसके साथ की ना लत लग चुकी थी और हमारा प्यार इतना ज़्यादा बढ़ गया, एक लत की तरह हो गया था कि अब मैं उसके बिना नहीं रह सकती थी। <clears throat> खैर कोई बात नहीं। तो घर वाले बहुत बोलते थे, चिल्लाते थे, बट मुझे इस बात का कोई फर्क नहीं पड़ता था क्योंकि पेरेंट्स जॉब करते थे। आ, मम्मी डैडी मेरे शुरू से जॉब करते थे, वो सुबह चले जाते थे, शाम को आते थे, तो मुझे हमें और ज़्यादा फ्रीडम मिल जाती थी और हम मतलब एक दूसरे को खूब इंजॉय करते थे। Then अब पढ़ाई पूरी हो गई, सब कुछ ठीक है, तो सोचा कि भाई अब लड़की शादी की एज <clears throat> इसकी हो गई है, चलो इसके लिए आ, लड़का देखते शादी कर देते हैं, ठीक है। शादी हो गई, डैडी ने भी अब बोलना छोड़ दिया था क्योंकि वो परेशान हो चुके थे कि जो भी है जैसे भी। मैंने भी कोई बात नहीं, शादी तो ठीक है, शादी कोई बात नहीं, शादी कोई <clears throat> बड़ी बिग प्रॉब्लम नहीं है हमारे प्यार के बीच में। तो शादी मैंने कर ली। शादी करने के बाद शुरू में तो सब कुछ नॉर्मल रहा ससुराल में, और वो याद है ना देवदास पिक्चर, उसमें जो पारो जब जाती है तो देवदास के नाम का दिया लेके चली जाती है, उसकी यादों का दिया है ना, कि दिया प्यार का जलता रहेगा ये सब। तो वही कुछ सीन मेरे साथ हुआ, मैं भी सिलसिला ये प्यार का हमारा आगे चलता रहा। तो शुरू में तो इन लोग को कोई प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन हाँ अब वो भी थोड़ा सा आंखें दिखाने लगे कि ये सब ठीक नहीं है, इतना थोड़ी होता है, ये है वो है। तो मैंने कहा पेरेंट्स को भी जब कोई बात नहीं, तो एक दिन फिर से कफन बांधा सर पर और मधुबाला की तरह आंखें चढ़ाई और बोल दिया, आज कहेंगे दिल का फसाना, जान भी ले ले चाहे जमाना। और फाइनली फिर से प्यार की जीत हुई और उन लोगों ने भी कि चलो कोई बात नहीं, ठीक है, it's okay. थोड़ा सा बोला सबने, बट गुस्सा हुए कि हाँ सब ठीक नहीं है, अच्छा नहीं लगता, इतना ज़्यादा भी ठीक नहीं है, मतलब बहुत समझाने की कोशिश करी, बट मुझे समझ में कुछ, क्योंकि आदत पड़ी हुई थी यार कब से, कितने साल से, जब नाइन टेंथ में थी तब से, और अब छः सात साल हो गए थे, तो तब से मुझे आदत पड़ी हुई थी हम दोनों को साथ रहने की। और मेरी और मेरे प्यार की दोस्ती ऐसे ही बरकरार रही। उसका कलर बताऊँ ना, उसका कलर जो गोल्डन कलर, my God, मतलब उसकी महक, उसकी खुशबू, गोल्डन कलर, मतलब मैं दीवानी, मैं पागल थी उसके पीछे। ठीक, मुझे अगर रात को भी ग्यारह बजे उठना पड़े ना उसके लिए, तो मैं I am agree, I am मतलब मैं बिल्कुल ठीक है।
हस्बैंड ने भी थोड़ा सा आंखें दिखाई, ये करा वो करा, बट वो भी हमारी जिद के आगे <laughs> हमारे झुक गए। कोई बात नहीं, ठीक ठीक है, कोई बात नहीं, चलता रहा सब कुछ। फर्स्ट टाइम मुझे मतलब अपने अपने ऊपर विश्वास जब हुआ कि शायद हमारी शादी को पाँच छः साल हुए थे, मेरी दोनों मेरे बच्चे थे और हम लोग न्यू ईयर पे ना गोवा गए थे घूमने के लिए। तो ये वहाँ का किस्सा में पहली बार हुआ मेरे साथ ऐसा, तो मैं समझ गई थी कि हाँ ठीक है। तो मैं आपको किस्सा बताती हूँ। तो हम न्यू ईयर पर घूमने के लिए गए हुए थे और क्या हुआ कि हम गोवा में रुके, तो वहाँ पर हम सेलिब्रेट कर रहे थे, मतलब घूम घाम के आए, फ्री होकर गोवा में बैठे। तो मेरे हस्बैंड मेरी तरफ देख रहे थे कि मुझे पता है तुम उसके बिना तो नहीं रह पाओगी ना, ठीक है कोई बात नहीं। और फर्स्ट टाइम मेरे हस्बैंड की मर्जी से मेरा वो प्यारा दोस्त अंदर आया, ठीक है, और हम लोग सब साथ रहे, एंजॉय किया, ये क्या वो क्या। आज मेरी शादी को 26 साल हो गए हैं। अब मेरे हस्बैंड भी मेरे फ्रेंड के, मतलब हम, मैं और हम जो, अब वो हमारी फैमिली का एक हिस्सा बन चुका है और मेरे हस्बैंड को भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। सब इवन इवन कि सारी जो मेरे फ्रेंड सर्कल है, मेरे सारे रिश्तेदार हैं, किसी को अब कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अब मैं उसके नाम से जानी जाती हूँ, मतलब मैं सामने बैठी होती हूँ और वो मेरे सामने, तो किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। मजे से खूब इंजॉय करते हैं, सबको पता है कि ठीक है जो भी है, बट चलता है सब, एक ये भी एक लाइफ का पार्ट है, it's okay. तो कहीं ना कहीं मैं ये महसूस करती हूँ कि उसके बिना मैं नहीं रह सकती, तेरा साथ है तो। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ, अब मैं उसका नाम आपको खुलकर बता देती हूँ। मैं बात कर रही हूँ अपनी, मतलब अपने फर्स्ट लव की। फर्स्ट लव तो खैर मदर होती है, सबको पहला प्यार जो मिलता है सबको अपनी मम्मी से मिलता है। बट मम्मी के बाद जो मैंने प्यार किया ना, जिसको समझा, जिसको सबसे ज्यादा समझा, जिसे हमेशा अपने अपनी हर हरकत में शामिल रखा, चाहे वो शाम हो दिन हो, इवन मैं जॉब के लिए जाती थी तो साथ में मेरे मेरा प्यार होता था। <clears throat> मेरा सेकेंड लव, मतलब first love mummy, second love होता था हमेशा मेरे साथ में। <laughs> तो जी हाँ, मैं बताने जा रही हूँ जो मेरा प्यार है, जिसका प्यारा प्यारा गोल्डन कलर मुझे बहुत अच्छा लगता है, जिसकी खुशबू की मैं आज तक दीवानी हूँ, वो है मेरी अदरक इलायची वाली चाय और उसका गोल्डन कलर। सबने बहुत समझाया कि तुम्हारी आंखों पर असर पड़ेगा, तुम्हारे आगे जाकर ये सब ठीक नहीं है, अभी से इतना तुम चाय पीते हुए करते, लेकिन मैंने किसी की नहीं सुनी। और आज फाइनली हमारी फैमिली में उसकी एक इज्जतदार वाली जगह है और एक जरूरी वाली जगह है। तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको कैसी लगी मेरी ये मुलाकात, मेरा एक प्यारा प्यारी सी सहेली, प्यारा सा मेरा दोस्त, इसके बारे में जरूर लिख के बताइएगा। आपका भी कोई होगा, कोई ऐसा राज होगा, जरूर मैं आपका वेट करूंगी कमेंट बॉक्स में। आप सुनते रहिए Radio Hindustan और मैं आपके साथ RJ Poonam Sharma. Okay, bye bye.